हम बात करेंगे एक ऐसे गैंगस्टर के बारे में जिसने बॉलीवुड से लेकर राजनीति तक को हिला कर रख दिया है, लारेंस बिश्नोई। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर लारेंस बिश्नोई कौन है, उसका अपराधों की दुनिया में सफर कैसे शुरू हुआ, मुसेवाला की हत्या और सलमान खान को धमकी से उसका क्या कनेक्शन है और बाबा सिद्दीकी को लेकर फैली अफवाहों का सच क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। लारेंस बिश्नोई का जन्म उन्नीस सौ बानवे में फाजिल्का पंजाब के एक किसान परिवार में हुआ। उसका परिवार बिश्नोई समुदाय से ताल्लुक रखता है, जो पर्यावरण और जीव संरक्षण के लिए जाना जाता है। बचपन से ही पढ़ाई में तेज होने के बावजूद लारेंस की रुचि धीरे-धीरे अपराध की तरफ बढ़ने लगी। वह राजनीति विज्ञान में स्नातक करने के लिए चंडीगढ़ के डीएवी कॉलेज में आया, लेकिन यहीं से उसकी जिंदगी ने एक अलग मोड़ ले लिया। कॉलेज के दिनों में लारेंस ने छात्र राजनीति में एंट्री ली और पंजाब यूनिवर्सिटी की छात्र राजनीति में सक्रिय हो गया। इसी दौरान वह कई झगड़ों और आपराधिक गतिविधियों में शामिल हो गया, जो बाद में उसके कुख्यात गैंगस्टर बनने का पहला कदम साबित हुआ। लारेंस ने छात्र राजनीति के दौरान अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए आतंकी और अपराधी गिरोहों के संपर्क में आना शुरू कर दिया। इसी दौरान उसका टकराव दूसरे छात्रों से हुआ और धीरे-धीरे वह गैंगवॉर में शामिल हो गया। इसके बाद उसने अपने प्रभाव को पंजाब और हरियाणा के बाहर भी फैलाना शुरू कर दिया। लारेंस का दावा है कि उसने अपने समाज और दोस्तों की रक्षा के लिए यह रास्ता अपनाया, लेकिन बाद में वह कई हत्या, फिरौती और तस्करी जैसी गंभीर आपराधिक गतिविधियों में संलिप्त हो गया। उनतीस मई 2022 को पंजाब के मशहूर गायक सिद्धू मूसेवाला की हत्या ने पूरे देश को चौंका दिया। इस हत्याकांड में लारेंस बिश्नोई का नाम सामने आया। मुसेवाला की हत्या को लारेंस के सहयोगी गैंग के सदस्यों ने अंजाम दिया। गोल्डी बराड़, जो लारेंस बिश्नोई गैंग का एक प्रमुख सदस्य है, ने इस हत्या की जिम्मेदारी ली। बताया जाता है कि इस हत्याकांड के पीछे पुरानी रंजिश और गैंगवॉर का बदला लेना प्रमुख कारण था। लारेंस बिश्नोई ने बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को भी जान से मारने की धमकी दी। इसके पीछे की वजह उन्नीस सौ अट्ठानवे के काले हिरण शिकार मामले से जुड़ी हुई है। बिश्नोई समुदाय काले हिरण को पवित्र मानता है और लारेंस ने खुलेआम कहा था कि वह सलमान खान को काले हिरण की हत्या का बदला लेकर मारेगा। इसके बाद सलमान खान की सुरक्षा बढ़ा दी गई और मुंबई पुलिस को भी हाई अलर्ट पर रखा गया। हाल के दिनों में खान परिवार को धमकी भरे पत्र भी मिले हैं, जिनमें उनकी जान को खतरा बताया गया है। हाल ही में राजनीति के दिग्गज बाबा सिद्दीकी की हत्या की साजिश को लेकर लारेंस बिश्नोई का नाम चर्चा में आया।
हालांकि इस मामले में पुलिस ने अभी तक कोई ठोस प्रमाण नहीं दिया है, लेकिन यह घटना दर्शाती है कि बिश्नोई गैंग न केवल बॉलीवुड और संगीत उद्योग को निशाना बना रहा है, बल्कि राजनीतिक हस्तियों पर भी नजर रखे हुए है। लारेंस बिश्नोई को पुलिस ने कई बार गिरफ्तार किया, लेकिन वह हर बार जेल से ही अपना गैंग ऑपरेट करता रहा। पुलिस जांच में खुलासा हुआ है कि बिश्नोई ने जेल के अंदर से ही फिरौती मांगने और हत्या के आदेश देने का काम किया। उसका नेटवर्क इतना मजबूत है कि उसके सहयोगी गोल्डी बराड़ और अन्य अपराधी कनाडा और दुबई से भी काम कर रहे हैं। लारेंस बिश्नोई गैंग की बढ़ती आपराधिक गतिविधियों के चलते पंजाब और हरियाणा पुलिस ने कई बड़े अभियान चलाए। लारेंस और उसके सहयोगियों पर यूएपीए के तहत भी मामले दर्ज किए गए हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर बताएं। धन्यवाद।